नमस्ते लॉकडाउन 3 में सभी लोग हैं घर के अंदर बंध हैं तो मैं कुछ बात बताने जा रही हूँ यूँ तो सभी जानते हैं कि बहुत सारी कवीताएं हैं हिंदी और इंग्लिश में उन में से काफी कवीताएं बहुत लोग प्रिये भी हैं किन्तु राश्ट्र कवीर रामधारे सिंग दिनकर की कवीता जो बच्चों के लिए हैं काफी प्रेड़ना दायग और उपयोगी है जिसका सिर्शक है टेसु राजा अड़े खड़े यह कवीता काफी उत्सावर्दक और ज्ञान वर्दक होने के साथ-साथ मनुरंजन से भरी हुई है कवीते के माध्यां से दिनकर जी ने ये कहा है कि कोई भी वेंजन जो हमारी थाली में परोसा जाता है वो कई सारे लोगों के परिश्रम से बनता है इसलिए हम जब भी कोई वेंजन खाते हैं जो हमें काफी स्वादिष्ट लगता है तो हम सिर्फ उसे ये कह कर नहीं छोड़ें कि किसी को नहीं मिल रहा होगा बल्कि उसके साथ-साथ हम ये भी सोचें कि इस वेंजन को बनाने में सिर्फ हमारी मा का महनत नहीं बल्कि कई सारे लोगों का महनत उसमें लगा हुआ है इसलिए मैं उमीद करती हूँ कि इस कवीता को अपने बच्चों को जरूर सिखाएं और साथी साथ उन्हें इस बात को बताएं कि कोई भी वेंजन कितने तरह के कठीं और जटेल परिश्रम से बनता है तो आईए ये कवीता टेशू राजा अरे खड़े मैं आपको सुनाती हूँ अपने बेटे यान कित हुँ टेशू राजा टेशू राजा अरे खड़े माग रहे हैं दही बरे बरे कहां से लाओं मैं, पहले केज खुदाओं मैं, उसमें उड़त लगाओं मैं, फसल काट घर लाओं मैं, छान पटक रखवाओं मैं, चूला, पूग जलाओं मैं, तिक्या गोल, बनाओं मैं, फिर कराई में डालूं मैं, तलवा कर सिक्वाओं मैं, फिर पानी में डालूं मैं लू सब निचोर उन्हें, निचोर जाया जो सब के सब उन्हें दही में डालू तब नमक में छिरकाऊं मैं, चांदी वरक लगाऊं मैं, चमच एक गाऊं मैं, तब वे उन्हें खिलाऊं मैं Thank you Welcome